क्या आप जहां काम करते हैं, जो काम करते हैं या फिर जिसके साथ काम करते हैं, वहां आपको वैल्यू नहीं मिलती और फिर इन बातों से आप परेशान हो जाते हैं? अगर ऐसा है तो ये कहानी आपके लिए। हेलो दोस्तों, मैं हूं anvi और आज की कहानी हमारी वैल्यू पर। एक बार गौतम बुद्ध से उनके शिष्य ने पूछा कि इंसान की कीमत क्या है। बुद्ध ने अपने शिष्य को एक चमकता हुआ पत्थर दिया और कहा कि जाओ, अब तुम इसकी कीमत पता करके आओ, लेकिन हाँ ध्यान रहे, इसे तुम्हें कहीं बेचना नहीं है। अब शिष्य बाजार गए। बाजार में जाकर उन्होंने वो सबसे पहले अमरूद बेचने वाले को उस पत्थर को दिखाया। अमरूद बेचने वाले ने कहा, इसकी कीमत बारह अमरूद है। इसके बाद वो आलू बेचने वाले के पास गए। आलू बेचने वाले ने जैसे उस पत्थर को देखा, कहा, इसके बदले एक बोरी आलू मिलेंगे। इसके बाद शिष्य सुनार के पास गए। सुनार ने जैसे ही उस पत्थर को देखा, उसने कहा, इसको तुम पचास लाख में मुझे बेच दो। अब शिष्य वहां से जाने लगे तो सुनार ने शिष्य को रोका और कहा, अच्छा अच्छा रुको, एक करोड़ रुपए मैं दूंगा। शिष्य वहां से आगे बढ़े और फिर जाकर हीरा जोहरी के पास रुके। जोहरी ने जैसे ही उस पत्थर को देखा, सबसे पहले एक कपड़ा नीचे रखा और फिर उस पत्थर जो कि रूबी था उसको उस पर रखा और फिर एक पूरी परिक्रमा करने के बाद माथा टेका और फिर धीरे से शिष्य से कहा, अरे इस बेशकीमती रूबी को कहाँ से लेकर आए हो तुम? अगर इस पूरे नगर को भी बेच दिया जाए ना, तब भी इसकी कीमत नहीं लगाई जा सकती। अब शिष्य बहुत परेशान हो गए और वो सीधे गौतम बुद्ध के पास गए और गौतम बुद्ध को सारी बात बताई। गौतम बुद्ध ने अपने शिष्य से कहा, इंसान भी इसी रूबी पत्थर की तरह है जिसकी वैल्यू हर कोई नहीं लगा सकता। सही वैल्यू तो जोहरी लगा सकता है। इसलिए अगली बार जब भी आपको लगे कि आपको वो वैल्यू नहीं मिल रही है जो आप डिजर्व करते हैं, तो उस समय बिल्कुल भी परेशान ना होइए, बल्कि ये सोचिए कि आपको परखने वाला ही गलत है। कैसी लगी कहानी बताइएगा जरूर। अगर कहानी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलूंगी बहुत जल्द किसी नई कहानी के साथ, तब तक के लिए बहुत सारा प्यार।